हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। देखिए, इकतीस रुपए का शेयर है, चौदह परसेंट की तेजी। और देखा जाए तो भैया जब से रिलायंस के इन्फ्यूजन की खबर आई है ये एकदम से इक्कीस रुपए से भागा है। तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में ही इक्कीस रुपए से इकतीस रुपए पर ये पहुंच चुका है। तो भाई साहब ये जो पचपन परसेंट की जो तेजी आप देख रहे हो वो सिर्फ चार दिनों की तेजी है, सिर्फ चार दिन की तेजी। शानदार रफ्तार यहां पर बनी है, बात करेंगे उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो इकतीस रुपए का शेयर है Alok Industries का, पचपन परसेंट की तेजी पिछले एक महीने में देखने को मिली है। एक साल में अगर हम देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट की तेजी ज़रूर है। जो लोअर लेवल था वो दस साढ़े दस रुपये का था, अगर वहां से कंपेयर करेंगे तो शायद यहाँ पर जो ग्रोथ है वो ढाई सौ से तीन सौ परसेंट का है, इतनी बड़ी रफ्तार है। और हालांकि जो तेज़ी की शुरुआत हो चुकी थी यहाँ पर जुलाई के एंड से, क्योंकि देखा जाए तो रिलायंस की एनुअल जनरल मीटिंग हुई थी और तब रिलायंस ने अनाउंस करा था यहाँ पर कि भाई साहब वो जो है सात हज़ार करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करने वाले हैं Alok Industries में, और साढ़े चौदह रुपये से शेयर बाईस रुपये पर जाता हुआ नजर आया। उसके बाद कुछ टाइम के लिए करेक्शन भी बना, लेकिन बाद में दोबारा जब इन्फ्यूजन को लेकर खबर आना शुरू हुई ये, ये वापस भाग गया। और अभी जब तीन हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ कर दिए तो इकतीस, इक्कीस से इकतीस पर जाता ये नजर आया। बेहतरीन तेजी है, एक साल के सबसे हाईएस्ट लेवल पर है। पाँच साल का जो हाईएस्ट लेवल है, हालांकि वो देखा जाए तो पचास रुपए से भी ऊपर का था, पचपन रुपए के करीब का था, वहां से ये लगातार गिरा और इस बार फिर से तेजी बनी ज़रूर है। हालांकि अगर हम देखेंगे तो ऐसी तेज़ी इससे पहले भी आई थी। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में अगर हम देखें तो इक्कीस रुपए का ये शेयर था और भागा था ये और इकतीस रुपए पर चला गया था, इकतीस रुपए पचपन पैसे, लेकिन वहां से करेक्शंस भी बने थे। इस बार देखते हैं कि इकतीस रुपए का लेवल सक्सेसफुली ब्रीच कर पाते हैं। इकतीस रुपये पचास पैसे का जो लेवल, मतलब बत्तीस रुपये मान लो कि अगर इसको सक्सेसफुली ब्रीच कर पाते हैं तो ये चालीस रुपये तक रुकने वाला नहीं है। लेकिन अगर नहीं ब्रीच कर पाता है तो शायद थोड़ा बहुत बीच बीच में प्रॉफिट टेकिंग आप देखने को मिल सकती है। तेजी की वजह यही है कि भैया तीन हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ कर रहा है Alok Industries, sorry Reliance Industries यहाँ पर आलोक में। और ये जो पैसा है भैया डेफिनेटली ये इक्विटी के थ्रू हो रहा है। तो देखा जाए तो तकरीबन नौ परसेंट यहाँ पर है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो company issued and allotted three thousand three hundred crore non convertible redeemable preferences share with a coupon of nine percent of R I L. तो तकरीबन रिलायंस का नौ परसेंट मतलब जो कूपन प्राइस है नौ परसेंट का जो स्टेक है वो यहाँ पर है। Most of the funds raise will be use by company to pay down its debt. तो जो पैसा यहाँ पर आने वाले उसका ज़्यादातर पैसा जो है वो इस्तेमाल होने वाला कि कंपनी अपना डेट को चुका दे। और ये बहुत बड़ी बात है कि कंपनी अगर डेट को चुका देगी तो एक चीज़ पता है क्या होगी कि जो Alok Industries अब तक लॉस मेकिंग है, हर क्वार्टर में बड़े बड़े लॉस कर रही है, अगर डेट चुका देगी तो भाई साहब लॉस से प्रॉफिटेबल होने में इनको टाइम नहीं लगेगा। वॉल्यूम का भी बहुत बड़ा गेम चला है भैया, सत्रह करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ट्रेड हो चुके हैं यहाँ पर।
तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर की ट्रेडिंग हो रही है और ये भी एक सबसे बड़ी वजह भी है यहाँ पर। और जहाँ तक बात करी जाए आलोक को लेकर, तो आलोक में according to money control user पचास परसेंट लोग कह रहे खरीदारी करो, पच्चीस परसेंट लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ, और पच्चीस परसेंट लोग कह रहे होल्ड करो। यहाँ पर कंपनी में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर नंबर्स देखो, रेवेन्यू वाइज बेहतरीन तेजी हमने देखी यहाँ पर, ठीक है, पिछले दो फाइनेंशियल ईयर में, लेकिन लेकिन प्रॉब्लम है इनके प्रॉफिट्स में, प्रॉफिट नहीं है, कंपनी लॉस कर रही है। इवन अगर आप क्वार्टरली परफॉर्मेंस भी देखोगे तो हालांकि रेवेन्यू में थोड़ा सा डिक्लाइन चल जरूर रहा है, लगातार गिर रहा है, और कहीं ना कहीं कंपनी अपने प्रोडक्शन को बढ़ाने की कोशिश भी करेगी फ्यूचर में। लेकिन जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इनकी है वो है नेट प्रॉफिट में बढ़ता हुआ लॉस। और जाहिर सी बात है जब कंपनी के ऊपर डेट होता है तो भाई साहब हर क्वार्टर में, हर महीने या फिर कह लो हर साल इनको वो पैसा चुकाना पड़ता है बैंक्स वगैरह का। अगर पैसा जो रेज हो रहा है उसका इस्तेमाल अगर ये डेट को चुकाने में करेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो डेट सॉरी लॉस जो आपको दिख रहा है वो बहुत जल्दी प्रॉफिट में कन्वर्ट हो सकता है, और ये एक बड़ी बात यहाँ पर है। यही वजह है कि शेयर में अभी अगर आप देखो तो तेज़ी भी देखने को मिल रही है। जहाँ तक बात करें आलोक को लेकर तो भाई साहब नेगेटिव में पी है, क्योंकि जाहिर सी बात है कंपनी लॉस मेकिंग है, लेकिन जिस अग्रेसिवनेस से रिलायंस बढ़ रहा है, मुझे लगता है कि शायद दिसंबर के नंबर उतने अच्छे ना आए आलोक के, लेकिन शायद उसके बाद के क्वार्टरों के नंबर्स में नज़र रहने वाली है, क्योंकि कंपनी जो पैसा रेज करेगी उसका इस्तेमाल डेट को चुकाने में करेगी और कहीं ना कहीं उसका इस्तेमाल उसकी वजह से कंपनी के नंबर्स जो है वो शायद बेहतर दिख सकते हैं। जहाँ तक बात करें इनके शेयर होल्डिंग को लेकर तो प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है यहाँ पर? रिलायंस है। चालीस परसेंट की जो क्वांटिटी है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के पास है, पैंतीस परसेंट जेएम फाइनेंशियल के पास है, लेकिन वो भी रिलायंस का ही है। यहाँ पर म्यूचुअल फंड के पास zero point zero two percent की होल्डिंग है, zero point thirty two percent domestic के पास है, two point sixteen percent F I लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर twenty two point fifty percent की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर sixteen point sixty one percent की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, अदर पार्टीज यहाँ पर five point eighty nine percent पर बैठी हुई है। हालांकि ये सितंबर क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न है, अभी दिसंबर में देखना रहेगा कि कंपनी की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न उसमें क्या चेंज आता है, और ये देखना सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि बड़े फंड हाउस की यहाँ पर एंट्री हो भी रही है कि नहीं। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करूँ आलोक को लेकर तो कंपनी मेरे हिसाब से ख़राब है, फंडामेंटली ख़राब है, लेकिन टर्न अराउंड की पोजीशन भी देखने को अभी मिल रही है, क्योंकि देखो रिलायंस इतना सारा पैसा इन्फ्यूज़ अगर कर रहा है और उसका इस्तेमाल अगर डेट को चुकाने में हो रहा है तो कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर हो सकती हैं इनके लिए। और देखो आलोक को लेकर इससे पहले भी मैं भी मैंने वीडियो बनाया था जहाँ पर मैंने कहा था कि चीज़ें बेहतर होगी लॉन्ग टर्म में, क्योंकि रिलायंस का हाथ है इनके ऊपर और कहीं ना कहीं उसका फ़ायदा इनको डेफिनेटली मिलने वाला है। ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, डेफिनेटली इसका इसका फ़ायदा मिलेगा इसको लॉन्ग टर्म के लिहाज से। लेकिन एक खतरा हमेशा इसके ऊपर रहेगा, वो ये है कि Alok Industries ये वो कंपनी है जो दिवालिया हो चुकी थी।
और इस दिवालिया कंपनी को रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने खरीदा था और तब ये था कि इतने साल तक वो इनको डिलिस्ट नहीं करवा सकते। अगर वो टाइम पीरियड ख़त्म होते ही क्या करेंगे इनके साथ ये कहना मुश्किल है। लेकिन मुझे लगता है कि देखो रिलायंस जो है वो इसको डीलिस्ट तो कभी नहीं करवाएगी, वो चलाती रहेगी इसको। और कहीं ना कहीं जो टर्न अराउंड स्टोरी है वो देखते हैं कि किस तरीके से पैन आउट होते हैं। लेकिन इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। हालांकि दिसंबर के नंबर से मुझे उतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, लेकिन मैं उसके बाद के जो मार्च के नंबर्स होंगे, जून के नंबर्स होंगे, सितंबर के नंबर्स होंगे, वहाँ पर मैं प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, एटलीस्ट रेवेन्यू में भी ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और अगर वो सिर्फ वो सब चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी तो अच्छी बात है, वेल एंड गुड। और आलोक मैं यही कहूँगा कि बेचने की ज़रूरत नहीं है, तेज़ी डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिल रही है और थोड़ा सा और ऊपर जाने के चांसेस ज़रूर है। हालांकि आप इसको चाहो तो सत्ताईस रुपये का स्टॉप लॉस लगा के कैरी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन फ्रेश बाइंग को लेकर जहाँ तक बात है, मुझे लगता है कि अगेन मैं कहूँगा, देखो जब भी इसने कोई बड़ी तेज़ी दिखाई है, भले ही खबर के चलते भी क्यों ना हो, लेकिन बाद में थोड़े बहुत करेक्शन बीच बीच में बने हैं, लेकिन उतने नहीं बने हैं जहां से ये भागना शुरू करा था। जैसे कि रिलायंस की सात हज़ार करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करने की जब खबर आई थी तो ये चौदह रुपये से बाईस पे गया था, लेकिन वापस से बाईस से गिरकर ये सत्रह पर भी आ गया था। तो वो चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी होगी कि तेज़ी दिखाएगा तो सही, लेकिन थोड़ा बहुत बीच बीच में करेक्शन एक्सपेक्टेड रहेगा, तो उसमें पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। और किसी भी एक लेवल पर, खास करके इस बड़ी तेज़ी आने के बाद यहाँ पर अगर आप खरीदारी भी कर रहे हो तो आपका जो नज़रिया है वो बाय ऑन डिप्स का होना चाहिए, किसी भी एक लेवल पर बहुत सारे नहीं, बाय ऑन डिप्स का होना चाहिए। हर 15-20% के डिक्लाइन पर ऐड करने के मौके यहाँ पर ढूंढने चाहिए। चीज़ें डेफिनेटली न्यूज़ के चलते बेहतर हो ज़रूर रही है। अब देखना यह है कि यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस वाले एंट्री कर रहे हैं कि नहीं, क्योंकि देखो इक्कीस रुपये से इकतीस पे गया है तो कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूशन की एंट्री मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत देखने को मिल सकती है। और अभी इनके नंबर्स आएंगे, मतलब जब इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगी तब चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें बेहतर हो इनके लिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.